सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को ओनम की बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। और साथ ही दोस्तों हमने अभी ग्रेट इंडियन रिपब्लिक सेल के लिए कीबोर्ड का, माउस का वीडियो है जो लगातार दे दिया है। आज बारी है gamepads को कवर करने की। जानेंगे इस रिपब्लिक सेल में किन gamepads पे सबसे बेहतरीन ऑफर्स आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों इससे पहले एपिसोड शुरू करें, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि इस तरह के एपिसोड बेबाक, अनबायस्ड, न्यूट्रल ये तभी मुमकिन है जब आप नीचे भरोसे वाला बटन दबाते हो। और इसी के साथ हमारे पास वो ताकत आती है जिससे हम कंपनीज के बड़े बड़े ल्यूक्रेटिव ऑफर जो हमारे मेल पे आते हैं उन्हें ठुकरा भी पाते हैं। चलिए आज बात करते हैं the great Indian Republic sale के gamepads के ऑफर की बात tech box hindi के साथ। अच्छा मेरे दोस्तों, इस एपिसोड को हम शुरू करें उससे पहले जो वॉर, जो संग्राम, जो युद्ध हमने शुरू किया था उसकी बात कर लेते हैं। वोटिंग जो है ऑन है। आप अगर यूट्यूब में हो तो यूट्यूब में, इंस्टा में हो तो इंस्टा में, अगर दोनों जगह हो तो दोनों जगह पे वोटिंग करो। जिस सेटअप को सबसे ज्यादा आपका प्यार मिलेगा उसे मिल जाएगा हमारी तरफ से एक फ्री डोमिनोज का वाउचर। अच्छा, इससे पहले कि हम और आगे फर्दर प्रोसीड करें, एक छोटी सी मैं बात बता देता हूं। हो सकता है कई सारे gamepads का नाम यहाँ पे सुनना चाह रहे हो, लेकिन अगर हम उसका नाम नहीं लेते तो उसका दो ही मतलब निकलता है। इधर वो वाला जो game pad है उसका प्राइस बढ़ाकर सेल में दिखाया जा रहा है, या फिर उस पर कोई सेल का ऑफर वगैरह चल नहीं रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले शुरू करेंगे Ant Esports के GP100 से। देखो ये जो game pad है ना, यहाँ पे आपको सबसे कम डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। चार रुपए का डिस्काउंट यहीं पे आपको देखने को मिलता है। जनरली ये जो game pad है एट हंड्रेड फिफ्टी थ्री रुपीज में आता है, अभी आ रहा है एट हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज में। क्या क्या चीजें हैं, क्या ये हमारी तरफ से रिकमेंडेड है? पहले बता दूं, बिल्कुल रिकमेंडेड है। क्यों है? क्योंकि आपको यहाँ पे जो बॉडी मिल रही है वो अच्छी खासी मिल रही है कि जिस कीमत के ऊपर आती है उसके हिसाब से एक अच्छा बॉडी कंस्ट्रक्शन आपको देखने को मिलता है। एर्गोनॉमिक्स भी सही है। लॉन्ग गेमिंग सेशंस में थोड़ा सा इसका कॉर्नर जो है कई बार पाम में चुभ सकता है, लेकिन बाकी सारी चीजें इसकी अच्छी है। ग्रिप्स वगैरह भी इसका अच्छा है। साथ ही अगर बात करें व्हील मोटर हैप्टिक फीडबैक आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, और साथ ही इसके जो ट्रिगर्स है वहां पे आपको प्रेशर सेंसिटिविटी देखने को मिल जाती है। कंपैटिबिलिटी की बात कर लेते हैं। यहाँ पर ये जो game pad है ये आपके विंडोज 7 से लेके विंडोज 10 तक के, याद रखना 7 टू 10 not 11 compatible होने वाला है। PS3 के एंड्रॉइड फोन और साथ ही स्टीम डेक के साथ जो है ये game pad कंपैटिबल होने वाला है। साथ ही एक चीज मैं बता दूं, इन सारे gamepads का जो है इन डेप्थ रिव्यू बिल्कुल देख लेना आप। अच्छा, अगला जो game pad है उसको मैं इतना ज्यादा जो है रिकमेंड नहीं करता हूं। इस game pad की बात कर रहा हूं, CLAW Sh Wired की बात कर रहा हूं। अब ये जो game pad है जनरली इसका प्राइस जो है 970-80 के आसपास रहता है। अभी यहाँ पे जो आपको ऑफर प्राइस देखने को मिल रहा है वो 949 रुपीज का देखने को मिल रहा है। ओवरऑल इस game pad का कंस्ट्रक्शन वगैरह तो सही है, लेकिन यहाँ पे आपको जो है टर्बो बटन देखने को नहीं मिलता है, which is a बिग ड्रॉबैक, क्योंकि ये जो टर्बो बटन है ये आपके गेम प्ले में एक ऑटोमेशन ला देता है। आप अगर एक एक्शन बार बार एग्जीक्यूट कर रहे हो तो वो टर्बो बटन उसे असाइन करने पर, उसको सिंगल टैप करने पर ये जो है आपका लगातार एक्शन एग्जीक्यूट होता चले जाएगा। इसके जो ट्रिगर्स है वो प्रेशर सेंसिटिव आपको देखने को मिलेगा और विंडोज और एंड्रॉइड के साथ जो है कंपेटेबल रहने वाला है। हालाँकि जो एक ड्रॉबैक है टर्बो बटन का जो कि यहाँ पे मिसिंग है, उसके कारण मैं ये CLAW Sh जो game pad है इसको मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। इसके बाद अगला जो game pad है दोस्तों ये आता है जेब्रोनिक्स की तरफ से, लेटेस्ट रिलीज है, मैक्स फ्यूरी नाम से आता है, ट्रांसपेरेंट बॉडी के ऊपर आता है, अच्छे बिल्ड क्वालिटी और बढ़िया आरजीबी लाइटिंग के साथ आता है। इवन यहाँ पे आरजीबी लाइटिंग के लिए डेडिकेटेड बटन भी आपको देखने को मिलता है। सारे जो फीचर्स है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको बिल्कुल टर्बो बटन का सपोर्ट भी देखने को मिल रहा है। कंपैटिबिलिटी जो है वो आपका पीसी, एंड्रॉइड टीवी और एंड्रॉइड फोन के साथ आपको देखने को मिलेगा। ओवरऑल यहाँ पे अच्छा खासा डिस्काउंट भी आपको देखने को मिलता है। बारह सौ निन्यानवे इसका जनरल प्राइस है, अभी ये नाइन नाइनटी नाइन का रिपब्लिक सेल में देखने को मिलेगा। ओवरऑल तीन सौ रुपए का डिस्काउंट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगला जो game pad है दोस्तों ये आता है सॉफ्टवेयर सपोर्ट के साथ। wireless gamepad यहाँ से शुरू हो जाता है। हम बात कर रहे हैं Ant Esports के जीपी तीन सौ दस की। ये जो है ब्लू, रेड और ब्लैक कलर में आपको देखने को मिल जाता है। इस game pad का जो जनरल प्राइस है वो वन वन फोर नाइन का रहता है, अभी वन थाउजेंड नाइनटी नाइन का है। पचास रुपए का यहाँ पे आपको डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे वो कौन सी चीज है जो इस game pad को एक अच्छा game pad बनाता है? सबसे पहले यहाँ पे आपको डुअल मोटर हैप्टिक फीडबैक देखने को मिल जाते हैं, टर्बो बटन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और कंपैटिबिलिटी जो है आपको पीसी, एंड्रॉइड टीवी, फोन और PS3 के साथ देखने को मिल रहा है। तो इसलिए जो है ये game pad आप बिल्कुल देख सकते हो। और साथ ही यहाँ पे थोड़ा सा अगर आप अमाउंट बढ़ाते हो, यानी कि ज्यादा नहीं सौ रुपए अगर बढ़ाते हो तो अगला जो game pad है वो इवन इससे बेटर आपको देखने को मिलेगा। हम बात कर रहे हैं EvoFox Elite X PC wired version की। अब यहाँ पर जो Wired वर्जन है वो जनरली 1099 का आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर अगर आप दो सौ रुपए और बढ़ा दो तो आपको यहाँ पे एक और बेहतर game pad देखने को मिल जाता है। ये game pad जो है cosmic byte की तरफ से आता है। जी हाँ, आपने सही समझा, cosmic byte एरीज की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे जो Wired वाला वर्जन है उसकी बात करेंगे, दो ऑप्शन में आते हैं, ब्लैक और व्हाइट कलर में आता है। ओवरऑल बारह सौ निन्यानवे अभी ऑफर प्राइस पे आ रहा है ब्लैक वाला और तेरह सौ निन्यानवे अभी ऑफर प्राइस में आ रहा है व्हाइट वाला। लेकिन इसका जो जनरल प्राइस रहता है वो सेवनटीन नाइनटी नाइन का रहता है, तो काफी अच्छा खासा आपको यहाँ पे डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। ये जो game pad है मेरी तरफ से one of the best recommended game pad होने वाला है। ऐसा क्यों कह रहा हूँ? सबसे पहले यहाँ पे आपको बहुत बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल रही है। इवन इसके जो बटन्स है वो भी ग्लो करते हैं और ओवरऑल एक बहुत प्रीमियम लुक यहाँ पे निकल के आता है। साथ ही यहाँ पे सारी वो फीचर्स देखने को मिलता है जो कि इस प्राइस रेंज में एक्सपेक्टेड है और इसलिए ये game pad जो है अपने प्राइस के हिसाब से one of the best game pad मैं कहना चाहूंगा। अच्छा, Wired के बाद एरिस का ही एक और वेरिएंट आता है, वो आता है वायरलेस में और यहाँ पर भी आपको ब्लैक एंड व्हाइट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसका भी जो प्राइस रहता है वो 1799 से 1899 या कई बार 1999 के आसपास भी रहता है। और अभी जो आपको सेल प्राइस में जो प्राइसिंग देखने को मिल रहा है, वो ब्लैक वाले पे 1699 का और व्हाइट वाला 1799 में देखने को मिल रहा है। यानी कि 1799 वाला व्हाइट वाले में आपको कोई ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन ब्लैक वाले में आपको सौ रुपए का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। वायरलेस वाले की बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पर क्या चीज़ें मिल रही है, वो तमाम फीचर जो मैंने इससे पहले थोड़ी देर पहले बताया Wired वाले में, वो सारे फीचर्स यहाँ पे भी सेम है। जैसे यहाँ पर भी आपको ऑटो टर्बो देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी आपको प्रेशर सेंसिटिव ट्रिगर्स देखने को मिल जाएँगे, और ये जो game pad है ये भी पीसी, मोबाइल, टीवी और साथ ही PS3 के साथ कंपैटिबल होने वाला है। अच्छा, कॉस्मिक बाइट एरीज के साथ ही एक और भी game pad है जो कि बहुत ज्यादा पॉपुलर है। बात कर रहे हैं हम नेबुला की। अब यहाँ पर जो है कई सारे वेरिएंट आपको देखने को मिलता है। ब्लैक ऑप्शन मिलेगा, कैमियो ब्लू मिलेगा, कैमियो रेड मिल जाएगा, काफी वाइब्रेंट कलर है। और साथ ही ये जो game pad है अगेन वायरलेस देखने को मिलता है। जनरल प्राइस इसका 1807 का रहता है, लेकिन अभी जो है काफी अच्छा डिस्काउंट इस पे मिल रहा है। 1499 का आपको देखने को मिल रहा है ब्लैक वाला, और कैमियो वाले जितने भी रेंज है उसमें आपको 1599 देखने को मिल रहा है, लेकिन अंदर फीचर्स हर एक में आपको सेम ही देखने को मिलेगा। For an example build quality amazing है, साथ ही यहाँ पे आपको टर्बो बटन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, डुअल मोटर हैप्टिक फीडबैक भी देखने को मिल जाएगा, प्रेशर सेंसिटिव ट्रिगर्स भी देखने को मिल जाएगा। और ये जो game pad है ये भी आपके पीसी, टीवी और एंड्रॉइड फोन के साथ कंपैटिबल होने वाला है। अब कॉस्मिक बाइट के बाद अगर कोई दूसरा एक और game pad है जो कॉस्मिक बाइट के एरीज को एक बराबर टक्कर दे पाता है तो वो है ईवोफॉक्स का एलीट एक्सपीसी। हर बंदा जानता है जो game pad के बारे में थोड़ा भी सुन रखा होगा। अब यहाँ पे इसके कई सारे कलर्स आते हैं, ब्लू आता है, रेड आता है, व्हाइट आता है, ब्लैक आता है, और बड़ा ही खूबसूरत game pad है क्योंकि यहाँ पे आपको ट्रांसलूसेंट सा डिजाइन देखने को मिलता है, अंदर हर एक कंपोनेंट आपको दिखता है और पेंट जॉब एक नंबर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही यहाँ पे अनलाइक कॉस्मिक बाइट सिर्फ टर्बो बटन का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, बल्कि टर्बो बटन के साथ आपको मैक्रो का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। और इवन इसका जो डुअल मोटर हैप्टिक फीडबैक है वो काफी प्रीमियम है, और साथ ही इसके भी जो ट्रिगर्स है वो भी आपको प्रेशर सेंसिटिव ट्रिगर्स देखने को मिलते हैं। और ओवरऑल ये जो game pad है ये डेडिकेटेडली बनाया गया है पीसी के लिए, इसीलिए इसका नाम है एलीट एक्स पीसी। लेकिन ये जो game pad है ये आपके एंड्रॉइड फोन के साथ भी कंपैटिबल है और टीवी के साथ भी कंपैटिबल होने वाला है। अगर प्राइस की बात कर ले तो जनरल प्राइस इसका 1699 होता है, लेकिन अभी जो है इसमें सौ रुपए का डिस्काउंट चल रहा है, तो अभी ये जो game pad है आप उठा सकते हो मात्र 1599 में। अच्छा, एलीट एक्स पीसी के बाद लास्ट के जो दोनों आपके gamepads बने हैं वो भी ईवोफॉक्स की तरफ से आते हैं। एक है ईवोफॉक्स गो जो कि बना हुआ है सिंपली मोबाइल्स के लिए, और दूसरा है ईवोफॉक्स वन। ये इनके game pad का सबसे प्रीमियम वर्जन है, और ये जो ईवोफॉक्स वन है ये हर एक तरह के डिवाइस के साथ कंपैटिबल होने वाला है, इसीलिए इसका नाम वन है, यानी कि एक game pad और हर एक डिवाइस के साथ कंपैटिबल होने वाला है। अब यहाँ पे इन दोनों game pad में जो सबसे ज्यादा यूनिक बात है वो है इसके वायरलेस कनेक्टिविटी ऑन ब्लूटूथ। इससे पहले जितने भी हमने wireless gamepad देखा वो सारे 2.4 गीगाहर्ट्ज पे कनेक्ट होते हैं, लेकिन ये जो दोनों gamepads हैं ईवोफॉक्स गो और ईवोफॉक्स वन, ये दोनों जो है ब्लूटूथ 5.1 पे कनेक्ट होता है, बहुत मिनिमल लेटेंसी के साथ यहाँ पे काम करते हैं। और अगर इन दोनों gamepads की बात कर लूं, जो ईवोफॉक्स गो है वो जनरली 1999 रुपीज में बिकता है। अभी जो है सौ रुपए के डिस्काउंट के साथ एटीन नाइनटी नाइन में देखने को मिलेगा। वहीं ईवो फॉक्स वन जो है टू सिक्स फाइव नाइन का बिकता है। अभी जो है ये चौबीस सौ रुपए के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। Two four two nine to be precise में आपको देखने को मिल रहा है। दोनों game pad में क्या क्या चीजें खास है, दोनों में आपको टर्बो बटन, मैक्रो बटन और साथ ही जो हैप्टिक फीडबैक मैंने बताया बहुत प्रीमियम होता है, उसको टॉगल करने के लिए बटन देखने को मिल जाएगा। और साथ ही ऑब्वियसली दोनों ही game pad में आपको ट्रिगर्स जो है प्रेशर सेंसिटिव देखने को मिल जाता है। और साथ ही जैसे कि मैंने पहले बताया EvoFox Go जो है कंपेटेबल होने वाला है एंड्रॉइड, आईओएस और आईपैड के साथ, टीवी के साथ भी चल जाता है। लेकिन अगर वन की बात करें भाई साहब, ये game pad जो है पीसी, टीवी, PS3, PS4, Nintendo और इवन स्टीम डेक के साथ भी जो है कंपेटेबल होने वाला है। तो मेरे हिसाब से आज के जो टॉप थ्री फोर पिक्स है जिस पर आपको जरूर ध्यान देना चाहिए, वो एक तो हो गया EvoFox 1, दूसरा हो गया EvoFox Elite X PC, तीसरा हो गया EvoFox Go अगर आपको मोबाइल में गेम खेलना है। cosmic byte का एरीज एक और बहुत बढ़िया game pad है। इन जो gamepads है इस पर ध्यान रखो, ये सबसे ज्यादा जल्दी जो है आउट ऑफ स्टॉक जाने वाले हैं। इसके साथ आशा है दोस्तों आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। हमारी टीम ने दिन रात मेहनत करके इस तरह का एपिसोड आपके लिए सजाया है ताकि आप इस सेल में बेहतर से बेहतर डिसीजन ले सको। अगर आपको आज के एपिसोड में कोई भी game pad पसंद आता है तो हर एक का बाइंग लिंक, चाहे वो Amazon का हो चाहे वो Official Website को हो, आपको वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा। जाओ क्लिक करो, देखो कहां पे सबसे सस्ता प्राइस मिल रहा है, वहीं से उठाओ। और एक बार परचेज कर लिया तो क्या करना है, मुझे मेरे Instagram handle at the rate tech box India official पे अपने नए वाले keyboard, mouse, game pad, headphones जो भी आप खरीदते हो हमारे एडवाइस से उसे अपने सेटअप में जोड़ो और हमें वो पिक जो है भेज दो ताकि हम जो है उस पिक को उठाकर सीधे लगा दे वोटिंग पर। और क्या पता अगली बार आप जीत जाओ एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।